हेलो गाइज, आप देख रहे हो Cricket With Vishal. गाइज ये वीडियो सभी बैट्समैन के लिए है। आज हम बात करेंगे batting करते हुए अपने आप को मेंटली स्ट्रॉन्ग कैसे रखें। गाइज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, खासकर बिगनर्स के लिए, क्योंकि स्टार्टिंग में अगर आप जाओगे और आप मेंटली स्ट्रॉन्ग नहीं हो, अपने आप को नर्वस फील कर रहे हो, तो आप पे कभी batting नहीं होगी, आप कभी भी रन नहीं लगा सकते हो, आपको डर लगेगा हमेशा। तो आज मैं आपको तीन बड़ी टिप्स दूंगा जो आपको बहुत काम में आने वाली है batting करते हुए, क्योंकि जब आप मेंटली स्ट्रॉन्ग रहोगे जब ही जाके आप शतक मारोगे, जब ही जाके आप डिस्ट्रिक्ट में अच्छा खेलोगे, जब ही जाके आप अपने स्टेट के लिए अच्छा करोगे, और ये आपको बड़े मैच में भी काम आएगा जब आप बड़े टूर्नामेंट खेलोगे, क्योंकि सारा खेल हमारा माइंड का होता है जब भी हम batting करते हैं। तो ये वीडियो आपका batting चेंजिंग वीडियो होने वाला है, इसके बाद बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाला है, इसलिए पूरा वीडियो देखना। और जो तीसरा पॉइंट है गाइज वो की है इस वीडियो का, तो वहाँ तक आपको देखना पड़ेगा अगर आप एक बड़े बैट्समैन बनना चाह रहे हो। तो चलिए वीडियो को अब शुरू करते हैं। गाइज आज जो मैं टॉपिक ये आपके लिए कवर कर रहा हूँ, गाइज बहुत भाई कमेंट बॉक्स में पूछते हैं, और जो मेरी एकेडमी के जूनियर प्लेयर भी हैं उनको भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है batting करते हुए स्टार्टिंग में। तो ये तीनों पॉइंट आपकी सारी गलती आज माइंड से जो रिलेटेड है, अगर आपको डर लगता है तो सारी आज खत्म होने वाली है। सबसे पहले बात करते हैं गाइज, आपकी जो पहले से तैयारी रहेगी मैच के लिए वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है। अगर आपकी तैयारी कुछ भी नहीं है तो गाइज आपको मैं हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ, आप कभी भी मैच में अच्छा नहीं खेलोगे और आप माइंड से आपको ये लगा रहेगा कि मैं आउट ना हो जाऊँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको तैयारी अच्छी करनी है। अगर आप मैच खेलने जा रहे हो तो सबसे पहले आपको नेट्स अच्छा करना है, अपनी फिटनेस अच्छी करनी है, अपनी batting अच्छी करनी है, अपनी नॉकिंग अच्छी करनी है। उसके बाद आप मैच अपना मैच खेलोगे तो आप तैयार होगे। तो सबसे पहले आपको मैच का ध्यान देना है। दूसरा आपको बता दूं गाइज, आपको सेल्फ मोटिवेट रहना है, मतलब माइंड से आपको पूरा टाइम ये नहीं सोचना चाहिए मेरा मैच है कल क्या होगा, ऐसा नहीं। आपको मोटिवेट रहना है अंदर से कि मैच में जो भी होगा देखा जाएगा, मैं बॉल के अकॉर्डिंग खेलूंगा, जहां बॉल आएगी उधर खेलूंगा। क्योंकि सबसे ज़्यादा भाई यही गलती करते हैं, वो डरते रहते हैं, वो मैच के हिसाब से नहीं खेलते, वो माइंड में उनके वही बात रहती है। तो सबसे पहले आप तैयारी अच्छी करोगे, उसके बाद आप मोटिवेट रहोगे तो आराम से जाके आप क्रीज में खेल सकते हो। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट के बारे में। जब आप Wicket पर जाओगे तो काम आता है हमारा दूसरा पॉइंट, क्या आएगा, आपको मैच की सिचुएशन के हिसाब से खेलना है। बहुत भाई गलती क्या करते हैं, वो अपने माइंड में कंफ्यूज रहते हैं कि मैच में क्या होगा, मुझे डर लग रहा है। आपको ये नहीं सोचना है, आपको पूरा अपना कन्वर्ट कहाँ करना है, मैच में कन्वर्ट करना है कि हमारी टीम के ओवर कितने हुए हैं, हमारे Wicket कितने गिरे हैं, कैप्टन ने पीछे से क्या बोला है, कोच ने पीछे से क्या बोला है, उस आपको उसके हिसाब से चलना पड़ेगा, ना कि आप कंफ्यूज रहो। क्योंकि अगर आप उसके हिसाब से चलोगे तो आपको पता रहेगा, आपका प्लान रहेगा कि मुझे पाँच ओवर तक सिंगल निकालने हैं, मुझे पाँच ओवर तक ग्राउंडेड खेलने हैं, या मैं लास्ट के ओवर में जा रहा हूँ तो मुझे लॉफ्टेड मारना है, थोड़ा चलाक खेलना है, या मैं टी ट्वेंटी खेल रहा हूँ तो स्टार्टिंग में सिंगल डालने पड़ेंगे, डोट नहीं कर सकता हूँ। ये सब बातें आप सोचोगे तो फिर आप उस टाइम कंफ्यूजन रहोगे। आपने तैयारी पहले करी हुई है, आप मेंटली स्ट्रॉन्ग हो, जैसे मैंने आपको बोला, मतलब मोटिवेशन फील कर रहे हो, जैसे हमारे पहले पॉइंट में कवर हो गया। उसके बाद आप मैच की सिचुएशन के हिसाब से आपको खेलना है, जैसे मैच का चल रहा है हिसाब से उससे खेलोगे तो आप कंफ्यूजन रहोगे। क्योंकि बहुत भाई उसमें ही कंफ्यूज रहते हैं कि मुझे करना क्या है। अगर आपके पास प्लान नहीं है ना तो आप कभी भी बड़े बैट्समैन नहीं बन सकते, आपको प्लान बनाना पड़ेगा कि मैच में भी चल रहा क्या है, पाँच ओवर के बाद मेरा प्लान क्या होगा। तो सबसे पहले आप मेरा जो मानना है, अगर आप स्टार्टिंग में जा रहे हो, चाहे टी ट्वेंटी खेल रहे हो, चाहे ओडीआई खेल रहे हो, चाहे डीएच भी खेल रहे हो, तो थोड़ा आपको खेलना है। आपको पाँच से सात बॉल दस बॉल देनी है अपने आप को। आप जाने जाते ही ये मत सोचो मुझे उड़ाना है। अगर आप बड़ा बैट्समैन बनना है तो आप देख सकते हैं बड़े बड़े बैट्समैन टाइम देते हैं अपने आप को। टाइम दोगे, ग्राउंडेड खेलो। जैसे राहुल द्रविड़ सर भी बोलते हैं कि स्टार्टिंग के अगर बीस रन आप ग्राउंडेड बनाते हो, उसके बाद आपको बॉल दिखने लगी, आपको अच्छी बॉल दिखने लगती है, फिर आप लॉफ्टेड उड़ा सकते हो। तो सबसे पहले आपका टारगेट यही होना चाहिए कि आप टाइम दो, बीस से पच्चीस रन आराम से डालो। ये आपको मोटिवेशन भी फील कराएगा और Wicket का भी बता देगा Wicket कैसा चल रहा है, क्योंकि उसके बाद आपको हेल्प होने वाली है, फिर आप बड़े शॉट लगा सकते हो। अब बात करते हैं गाइस तीसरा पॉइंट जो मैंने आपको पहले ही बताया था, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। गाइस जो तीसरा पॉइंट है पर्सनली मेरा बहुत फेवरेट पॉइंट है और बड़े बड़े प्लेयर बड़े बड़े बैट्समैन इस चीज़ का यूज़ करते हैं अपने सबकॉन्शियस माइंड का। कैसे यूज़ करना है, आप मैच से पहले भी यूज़ कर सकते हो और मैच के टाइम में भी। आपको मतलब ये नहीं सोचना है कि आप आउट होके जा रहे हो, आपको माइंड को हमेशा जैसे आपको विजुलाइज करना है कि हाँ आप अच्छा खेल रहे हो, मतलब आपको सोचना है। जैसे गांगुली सर बोलते थे ऑस्ट्रेलिया जब वो ड्रॉ करा के आए सीरीज, उस टाइम उन्होंने सोचा कि हम ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया घर में हरा रहे हैं। वो पहले ही तीन चार महीने पहले चले गए, वहाँ से तैयारी उन्होंने स्टार्ट की, मैं ऐसे मार रहा हूँ, मैं ऐसे कर रहा हूँ। वो बहुत बड़ा रोल होता है, बहुत बड़े बड़े बैट्समैन इस चीज़ का यूज़ करते हैं। विराट कोहली को मैंने बहुत इंटरव्यू में उनसे सुना कि वो सबकॉन्शियस माइंड से पहले ही सोचते हैं, वो कभी भी उसमें अपने आप को डाउन फील नहीं करते। अगर आप जो सबकॉन्शियस माइंड अपने माइंड में बात डालोगे वो सबकॉन्शियस माइंड में जाती है हमारे। तो आपको माइंड में हमेशा अच्छी बात डालनी है। आपको रात को सोचो ये नहीं सोचना है मैं बोल्ड हो गया तो मैं आउट हो गया तो क्या होगा, तो हमेशा आपको अच्छी बात डालनी है, वो सबकॉन्शियस माइंड में आपके जाएगी जब जाके आप अच्छा परफॉर्म करेंगे। वो batting में कैसे आएगी, जब आप अच्छी batting कर रहे हो तो हमेशा आपको जैसे आपने पूरा प्लान कर लिया है तो आपको ये नहीं सोचना है कि कोई बॉलर आएगा मेरा Wicket लगेगा, आपको खेलते रहना है वहाँ पर। और आप हो सके तो नेचुरल रहना है। आपको कुछ मतलब ये नहीं सोचना है कि आपने जो शॉट अपने नेट में भी नहीं खेला, आपने उसकी तैयारी भी नहीं की और आप सोच रहे हो नहीं मैच मैच में मैंने विराट कोहली का कल शॉट देखा था मैं ऐसे मार दूँ, मैंने एबी डिविलियर्स का शॉट देखा था कि मैं थ्री सिक्सटी आज ही एक दिन में बन जाऊँ, तो ऐसे नहीं सोचना है आपको। आपको हमेशा सोचना है जो मैंने अपने सिक्स मंथ में या थ्री मंथ में अपने नेट्स में किया वो सेम जाके मुझे वहाँ पर करना है। आप कुछ नया शॉट ट्राई कर रहे हो, पहले उसको नेट्स में करो, फिर आगे अपने मैच में कर सकते हो, वहाँ पर आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो आपको बॉल टू बॉल खेलना है। अगर हाँ फ्लिफ्टें मारनी है तो अपने वे अपने जैसे आप नेट्स में तैयारी करते हो ऐसे मार सकते हो। तो आपको सबसे बड़ा रोल अपने सबकॉन्शियस माइंड का भी रखना है, उसको पॉजिटिव रहने देना है और उसमें मतलब बातें डालनी है कि हाँ आप अच्छा खेल रहे हो, आपने हंड्रेड कर दिया, आपने फिफ्टी कर दिया, आपने थर्टी प्लस रन कर दिया। पहले छोटे छोटे गोल बनाओ, उसके बाद आप बड़े बड़े गोल बना सकते हो। जब batting से पहले जाओगे तो उस टाइम भी सबकॉन्शियस माइंड का बहुत बड़ा रोल है। उस टाइम बोलो कि आज मैं तीस रन कर रहा हूँ, ये बहुत ज़रूरी है। मैंने खुद अपनी बॉलिंग batting में इंप्लीमेंट किया। मैं अच्छी अच्छी बातें जिस दिन डालता हूँ ना मतलब मैच से पहले, तो वो फिर मैच में भी आती है। मैंने बहुत मैच में सोचा कि आज अच्छी बॉल डालूंगा, आज ऐसे जाऊंगा, आज आउट स्विंग निकालूंगा, आज अच्छे से सिंगल निकालूंगा, तो वो चीज़ होती भी है फिर जब हम अच्छी प्रैक्टिस करते हैं। तो आप अपने अच्छे माइंड में डालो कि मैं अच्छा मैच खेल रहा हूँ, मैं बहुत अच्छे रन बना रहा हूँ और मैं अभी मैच जिता के जाऊँगा अगर मैच फंसा हुआ है, ये बात सोचते रहो तो वो फिर आएगी भी। ये सब बड़े बड़े प्लेयर गाइस इस चीज़ का यूज़ करते हैं और आपको भी करना चाहिए। आप सीधा सा फंडा है, आप अच्छे जो भी आपके माइंड में अच्छी बातें सोचो, पॉजिटिव बातें सोचो और अपने आप को सोचो कि आगे क्या होने वाला है, मैं ऐसे खेलूंगा, मैं यहाँ से सिंगल निकालूंगा, मैं यहाँ से मारूंगा, तो वो फिर बातें आपके मैच में भी होगी।
ये गाइज मैं आपको बहुत डीपली बात बता रहा हूँ, पर बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है, क्योंकि अभी आपको समझ में नहीं आएगा, पर जब आप अच्छी बातें डालना स्टार्ट करोगे फिर आगे बोलना हाँ विशाल भाई बहुत हेल्प हुई आपकी, फिर कमेंट भी करना नीचे कि मेरी बात से आपको हेल्प हुई, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने खुद जो अपना करियर है क्रिकेट का, क्रिकेट का उसमें सोचा है और समझा है कि हाँ इस चीज़ का यूज़ बहुत ज़्यादा होता है, अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा होता है। तो गाइज़ अगर कुछ भी हेल्प होती हो मेरी वीडियो से, बैट्समैन हो बॉलर हो, तो लाइक और कमेंट किया करो, बहुत मोटिवेशन मिलता है जब आप लाइक और कमेंट करते हो। और सब्सक्राइब भी कर लो ऐसी और वीडियो देखने के लिए, आपका भाई आपको मोटिवेट करता रहेगा और अच्छी अच्छी टिप्स देता रहेगा, जैसी आपको और कहीं नहीं मिलती होगी। और गाइज Instagram पे सेम अकाउंट है Cricket With Vishal, वहाँ पे भी आपका सपोर्ट चाहिए, वहाँ पे भी जाके फॉलो कर लो। मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.